काले घणी और लंबे बाल तो सबी चाहते हैं लेकिन ऐसे बाल सबी के नहीं होते हैं सबी बालों को घणा और लंबा बनाने के लिए कैमिकल योग शैंपू, तेल, कंडिशनर और कई सारे हैर प्रड़क्स यूज़ करते हैं इसे बाल लंबे होने के बज़ाए जड़ने लगते हैं। ऐसे में आप हर घर की रसोई में, इस्तमाल किये जाने वाले करी पत्ते का इस्तमाल करके, आपके बालों को काला, घना और लंबा बना सकते हो। करी पत्ते में प्रोटीन और बीटा क्यारोटीन भरपूर मात्र में होता है जो बालों को डामेज होने से रोपता है और बालों को मस्बूती देता है करी पत्ते में आयरन, कैल्शिम, फोस्पिरिस और विटामिन B1, B3, B9 होते है इसके सेवन से बाल लंबे समय तक काले, लंबे और घने बने रहते है आईए जानते है करी पत्ते को बालों के लिए किस किस तरह से इस्तमाल किया जा सकता है शुरू करने से पहले हमारे चानल से डेली अपडेट्स बाने के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करना न भूले करी पत्ता आपके बालों को लंबा, घना, काला और डैंडर फ्री बनाता है तो चलिए अब देखते हैं कैसे आप करी पत्ते का यूज आपके बालों में कर सकते हो करी पत्ते का तेल बनाकर करे इस्तमाल बालों को घना और मस्बूत बनाने के लिए करी पत्ते का तेल बनाकर भी इस्तमाल किया जा सकता है इसके लिए करीपता लेकर अच्छी तरह से धो कर सूरज की धूप में सीधा सुका ले इसे तब तक सुकाए जब तक पत्ते कड़क ना हो जाए फिर इसे पीस कर पाउडर बना ले अब इसे 200 मिलिलीटर नारियन तेल या ओलिव ओल में चार से पांच चमच करीपते पाउडर को मिक्स करके अच्छे से उबा ले फिर इसे थंडा करकर छान ले और इसे एर टाइट सीशी में डाल कर रख ले और रोजाना इसका इस्तमाल करे करीपते का पेस्ट बना कर करे इस्तमाल करी पत्ते में ऐसे जारे पोशक तत्वा पाए जाते हैं जो बालों को स्वस्त रखते हैं आप इसका पेस्ट बना कर इस्तमाल कर सकते हैं इसके लिए करी पत्ते को पीस कर इसका पेस्ट बना ले इसे बालों की जड़ पर लगाए आप चाहे तो करी पत्ते को कच्छा जबा क भी खा सकते हो इसके फाइदे उतने ही रहेंगे दही और करी पत्ते का हैर मार्क्स बनाकर यूज करें बालों में शाइनिंग लाने के लिए करी पत्ते के पेस्ट को दही में मिलाकर भी इत्तमाल किया जा सकता है दही में करी पत्ते का पेस्ट अच्छी तरह मिक्स करके बालो में लगाए और 20 से 25 मिनिट बाद बालों को शैंपू से धो ले करी पते की चाई बनाकर पिए करी पते की चाई बनाकर पीने से बाल लंबे घने और जल्दी सफेद नहीं होते हैं साथ ही में ये पाचन तंत्र के लिए भी काफी फाइदिमंद होते हैं इसकी चाई बनाने के कडी प्त्य को पानी में उदाना और फिर इसमें निम्वो निचोड कर चीडी मिक्स करके करके पिए अब से आप आपके खानी में से कडी पत्य को निकालकर अलग ना फिके उसे खा जाए इत Bio की आपके बाल भी कुछ ब classmates और गने हो जाएंगे अगर आप भी कडी पत्य के और सब्सक्राइब जरूर करे थांक यू